राधे राधे दोस्तों आप सभी का मेरे चैनल मन की भक्ती में बहुत बहुत स्वागत है चैत्रमावस्या पर बुरी शक्तियों का रहता है प्रभाव भूलकर ना करें ये गल्तियां नहीं तो पस्ताएंगे आप धार्मिक मालनेता है कि अमावस्या पर नकारात्मक सक्तियों का प्रभाव तेज हो जाता है जिससे मानसिक सारे दिक आर्थिक हानी हो सकती है चैत्रमावस्या पर देर तक ना सोहें सुर्य अदय के पूर उठें और इश्नान करें और अपने पित्रों को प्रशन करें कि आसपास तो नहीं जाना चाहिए गरण पुरान के नुसार इस दिन अमावस्या पर सारी रिक संबंद बनाने से भी पैदा होने वाली शंतान का जीवन परिचानियों से भरा पड़ा होता है अमावस्या तिथी पित्रों को शमर्पित है ऐसे में अपने परिवार में बाद कष्ट होता है और उनकी क्रपा नहीं प्राप्त होती है इस दिन नसा और तामसिक भोजन भी ना करें यह मानता है कि इससे पित्रदोष लगता है पित्र नाराज हो जाते हैं आर्थिक नुक्षान उठाना पड़ता है नाखून और बाल भी इस दिन नहीं कटवाना कि पित्रदोष में होते हैं अते इस तरह के कारिये ना करें और अपने पित्रों को पसंद करने के लिए दान पुन्य करते रहें धन्यवाद आपको यदि मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज से सब्सक्राइब करें धन्यवाद